हेलो दोस्तों, CLC परिवार में आप सभी का स्वागत है। मैं Vinod Kumawat team physics CLC से आज आपके लिए GURUNEETi पीवाईक्यू रे ऑप्टिक्स का नया टॉपिक हमारा लेके आए हैं। तो पीवाईक्यू के क्या-क्या सवाल NEET में आए हुए हैं वो हम लोग देखते हैं। कौन सा टॉपिक हुआ हमारा? Ray optical optics and optical instrument. सब जानते हैं कि इसमें एक से ज्यादा जनरली सवाल हमारे आते हैं। तो देखो बेटा क्या सवाल हमारा, पहला टॉपिक हमारा रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन बाय मिरर की बात करें या मिरर की बात करें, उसमें प्लेन मिरर भी आ जाता है हमारा, हमारा कर्व्ड मिरर भी आ जाता है। बात आई है हमारे पास मैच द कॉलम की। बेटा आपसे बोला गया मैग्निफिकेशन कितना हमारा माइनस दो। देखो बेटा अगर ऐसा मैग्निफिकेशन होने का मतलब हुआ कि जो हाइट ऑफ इमेज है भाई, अगर आप ऐसे मिरर की बात करोगे, मान लो कि ये कोई ऑब्जेक्ट है हमारा, इसके कारण से जो इमेज बनी होगी वो जितनी हाइट ये है उसकी टू टाइम्स रही होगी ऑब्जेक्ट की। ये ऑब्जेक्ट है तो इमेज की हाइट क्या रही बेटा, टू टाइम्स। तो जो मैग्निफिकेशन आएगा हमारा वो आएगा height of image upon height of object. तो बेटा हाइट ऑफ इमेज कैसी हमारी, नेगेटिव, और हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट कैसा, पॉजिटिव। तो एक बात तो सत्य हुई, तो मैग्निफिकेशन नेगेटिव आया, इसका मतलब कौन सा मिरर हुआ, ये कॉनकेव मिरर हुआ। और मैग्नीट्यूड एक से ज्यादा तो इमेज कैसी हुई हमारी, लार्ज इमेज हुई। तो हम देखते हैं माइनस टू होने का मतलब, यानी पहले वाले के लिए माइनस टू होने का मतलब मिरर कौन सा हुआ हमारा, कॉनकेव, यानी बी एक तो, और कौन सा हुआ बेटा, real image C, B and C इसके लिए आया हमारा। अगली बात करते हैं माइनस वन बाई टू की बात कर लेते हैं बेटा। माइनस वन बाई टू का मतलब रियल इमेज हुई, तो ये हमारे पास में किसके लिए आया, अगेन जो बी हुआ। बेटा अब की बार वैल्यू छोटी है पर नेगेटिव है, तो मिरर तो कॉनकेव ही है, लेकिन हम कहेंगे कि जो इमेज है वो भी तो रियल हुई ना, नेगेटिव होने का मतलब इमेज भी कैसी हुई हमारी, रियल हुई। अगला हमारे पास है एम का वैल्यू प्लस टू। देखो बेटा एम का वैल्यू प्लस टू कब होता है, जब आपने बोला कि भाई ये इमेज थी आपकी, ये मिरर है आपका, ये इसका फोकस है, जब ये फोकस पे ऑब्जेक्ट होगा तो इमेज कहां बनेगी बेटा, माइनस इंफिनिटी पे। लेकिन अगर ऑब्जेक्ट थोड़ा सा भी इधर खिसक जाएगा between focus and optical centre, then ray कैसे जाएगी बेटा हमारी, कहां मिलेगी, ये फोकस से गुजरेगी, एक हम लोग ऑप्टिकल सेंटर से ऐसे, तो इमेज कहां बनेगी हमारी, पीछे की तरफ, और लार्ज बनेगी, सत्य बात है। तो मैग्निफिकेशन कैसा आएगा इसके लिए, पॉजिटिव, और बड़ा आएगा किससे बेटा, एक से बड़ा आया हमारा। तो हम कहेंगे इसके लिए कि भाई जो हमारे पास में जो सी कंडीशन है हमारा, इस सी के लिए जो आएगा वो मिरर कैसा आएगा, प्लस का टू, तो बेटा कॉनकेव मिरर, यानी बी ऑप्शन। और इमेज कैसी बनेगी हमारी, वर्चुअल इमेज बनेगी। तो बेटा अगला हमारे पास इसी से चेक कर लेते हैं, ए के लिए बी एंड सी हो गया। देखो बी एंड सी इसी में है केवल। फिर बी के लिए भी बी एंड सी हो गया, देखो सही लिखा। फिर सी के लिए क्या है हमारा बी एंड डी, और डी के लिए क्या हो गया ए एंड डी, क्योंकि प्लस वन बाई टू है, मैग्निफिकेशन पॉजिटिव भी है और एक से कम भी है, तो कौन सा वाला हुआ बेटा हमारा पॉजिटिव और एक से कम जो होगा वो कॉन्वेक्स मिरर के कारण ही होता है। तो हमारे पास आंसर मिल गया कौन सा, फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा बेटा, फिर से रिफ्लेक्शन का सवाल हुआ। इसने बोला कि a beam of light from source L is incident normally on the plane mirror fixed at the certain distance x from the source. देखो क्या कहानी है बेटा, यहां कोई हमारे पास में L नाम का सोर्स है, यहां से x distance पे एक मिरर रखा गया है बेटा, ये वाला मिरर, और लाइट रे जो आई है हमारी, ये सोर्स यहां मान लेता हूं मैं, लाइट रे जो आई है, एक मिनट देखो बेटा, जो लाइट रे आई है उसकी बात करें हम लोग कि भाई हमारे पास में ये मिरर था, प्लेन मिरर, ये लाइट रे ऐसे आई, यहां सोर्स रखा गया हमारा L नाम का, ये डिस्टेंस कितनी है x, तो इसकी टकरा के इमेज भी कहां बनेगी बेटा, यहीं पर बनेगी। अगला कंडीशन क्या बोला वो पढ़ते हैं। Plane mirror fixed certain, the beam is reflected back as spot on the scale placed just above, यानी उसी बिंदु पर उसका स्पॉट बन जाता है। When the mirror is rotated through an angle of theta, then spot light is found to move through the distance y scale, then angle theta is। क्या बोला गया, इसने बोला कि आपने इस मिरर को ही रोटेट कर दिया बेटा, ऐसे ऐसा रोटेट कर दिया गया, तो एक बात सोच, अब नॉर्मल भी रोटेट हो गया होगा, कितने से हो गया बेटा, थीटा से। अब स्पॉट जो बनेगा एल डैश इमेज वो यहां बनेगी। भाई नॉर्मल जितने से मिरर को घुमाया उतने से मिरर का नॉर्मल एंगल बना लिया थीटा। तो बेटा हमारे पास में रिफ्लेक्शन का नियम किस पे आधारित होता है, नॉर्मल के अनुसार बात करते हैं बेटा हम लोग। तो मैंने बोला कि भाई जितना एंगल थीटा ये, तो ये भी कितना हो जाएगा हमारा, थीटा ही हो जाएगा। तो सोच ये कितना हो गया हमारा y। क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं कि tan two theta this is equal to perpendicular upon base, लंब बट्टे आधार हो गया बेटा। क्या थीटा छोटा होने का मतलब टू थीटा लिख सकता हूं, तो थीटा का मतलब कितना, y बट्टे दो एक्स। तो हमारे पास जो आंसर मिलेगा y अपॉन टू एक्स, ये करेक्ट आंसर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, फिर हमारे पास रिफ्लेक्शन से जुड़ा हुआ सवाल है कि एक ऑब्जेक्ट है placed at distance of 40 centimetre from a concave mirror और फोकल लेंथ 15 सेंटीमीटर। बेटा पहले तो कॉन्केव मिरर बनाएंगे हम लोग, ये हमने मिरर बना दिया भाई, फोकल लेंथ कितनी इसकी बेटा? 15 सेंटीमीटर। और जो ऑब्जेक्ट रखा आपने, जो ऑब्जेक्ट रखा वो कितनी डिस्टेंस पर रखा है? 40 सेंटीमीटर पे रखा है। बोला गया displace through a distance of 20 centimetre the object towards the mirror. पहला कंडीशन बेटा हमको कहा कि भाई ये 40 पे रखा गया है, एक बार देख ले, 40 पे रखा, 40 पे रखा बेटा। इस ऑब्जेक्ट को हमने 40 पे रखा है, जो भी ऑब्जेक्ट है जैसा भी है। तो क्या लगाएँ? मिरर फॉर्मूला बेटा, मिरर फॉर्मूला लगाएँगे तो one upon V minus one upon U, sorry plus U equal to one by F. बेटा वी मुझे निकालना है तो one upon F minus one upon U. बेटा एफ कैसा इसके लिए? नेगेटिव, यानी वन अपॉन फिफ्टीन। You कैसा अगेन? नेगेटिव, तो नेगेटिव नेगेटिव क्या हो गया बेटा? पॉजिटिव। एलसीएम लेंगे कितना आएगा? 40, 120 लिख देता हूं बेटा, 120 एलसीएम आ गया। ये 8 हो गया हमारे पास माइनस का, प्लस 3, तो माइनस का पांच बट्टे एक सौ बीस हुआ बेटा, और ये काट दिया 5 2 4, तो माइनस का वन बाई ट्वेंटी फोर, यानी आपको v का वैल्यू मिल गया माइनस का 24 सेंटीमीटर। इमेज यहां बनेगी बेटा। अब ये क्या कहता है, अगला देखो कंडीशन क्या लिखा है इसमें अपन को, कि ऑब्जेक्ट को विस्थापित कर दिया बेटा कितनी डिस्टेंस से, 20 से, और किया किधर, मिरर की तरफ, तो इमेज कितना विस्थापित हो गई वो देखना बेटा। तो मैं कहता हूं नई कंडीशन में, नई कंडीशन में ये जो मिरर था हमारा वही है। अब जो डिस्टेंस होगा वो कितने पे आ गया भाई, 20 सेंटीमीटर पे, क्योंकि 20 किसका दिया तो 20 ही बचेगा। अब फिर से लगा दो वही mirror formula, 1 upon V minus का 1 अपॉन फिफ्टीन, रियल ऑब्जेक्ट तो 1 अपॉन ट्वेंटी, एलसीएम लेता हूं 30 40 60 हो गया बेटा, 15 4 60 प्लस 3, तो v का वैल्यू माइनस का एक बट्टा साठ, वन अपॉन we का, तो v का वैल्यू v dash बोल दिया इसको बेटा, v dash का वैल्यू कितना आया रे भाई, माइनस का 60। पहले इमेज कहां बनी थी, माइनस चौबीस पे, अब इमेज कहां बनी है हमारी, माइनस साठ पे। विस्थापन कितने का हुआ है भाई, 26 का विस्थापन हुआ है, तो हम आंसर लगाएँगे छब्बीस थर्टी सिक्स का विस्थापन हुआ हमारा, किधर की तरफ हुआ, away from the mirror, away from the mirror, mirror से दूर की तरफ, पहले 24 पे अब 60 पे, ऑब्जेक्ट पास आ गया तो इमेज दूर चली जाएगी बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा रिफ्रैक्शन थ्रू प्लेन सरफेस, और प्रिज्म का सवाल है बेटा, ये किसका सवाल है हमारा, प्रिज्म का, प्लेन सरफेस ही हुआ। तो angle of prism A one of its refracting surface is silver light ray falling at an angle of incident to A. कहने का मतलब क्या है वो समझो बेटा, ये कोई भी हमारे पास में प्रिज्म है, ये एंगल कितना है ए, इसकी एक सतह को हमने पॉलिश कर दिया गया। अब क्या हो रहा है कि यहां पर कोई लाइट रे ऐसे आपतित हुई। अब पढ़ लेते हैं आगे क्या हुआ बेटा। पहले पृष्ठ पर दो ए कोण पर आपतित हुई, कितने कोण पर हुई बेटा ये टू ए एंगल पे आपतित हुई। और देखते हैं, रज्जित पृष्ठ से परावर्तन के पश्चात अपने मार्ग पर वापस आ जाते प्रिज्म का अपवर्तनांक म्यू होगा। म्यू कितना होगा ये पता करना। मान लिया अभी तो ये म्यू है बेटा, ये इस तरह से गई है कि यहां से वापस लौट आई। भाई वापस कब लौट के आती है? क्या जब 90 डिग्री पर आपतन होता है मिरर पे? ये 90 डिग्री हुआ बेटा, यानी मैं ऐसा कह देता हूं कि ये जो आर आया होगा, याद कर ले R1 plus R two बराबर ए हुआ करता है। क्या R2 का वैल्यू तो जीरो है यहां, तो R1 किसके बराबर आ गया भाई? ए के बराबर आ गया। नहीं आया क्या यार? तो मैंने कहा यहां पर रिफ्लेक्शन का नियम लगा दो, N one sine I equal to N two sine R लिखा गया। आर की जगह क्या लिख दिया मैंने? ए। बेटा यहां से मैंने कहा ये हो जाएगा two sine A cos A equal to mu sine A. Sine ने साइन को मार दिया तो बचा क्या बेटा? म्यू का वैल्यू बचा टू कॉस इंटू, सॉरी हाँ टू को टू कॉस इंटू ए बचा म्यू का वैल्यू। ये हमारे पास आंसर चेक कर लेते हैं बेटा, ये हमारे पास टू कॉस ए हमारा आंसर हुआ। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, अगला क्वेश्चन फिर से हमारा प्रिज्म का सवाल है कि refracting angle of prism is A. Refracting angle का मतलब जो प्रिज्म का कोण था उसी की चर्चा हो रही है, ये एंगल ए है हमारा। And refractive index of the material of the prism is, इसका जो म्यू दिया गया बेटा वो कोट, कोट, कोस नहीं कॉट ए बाई टू दिया गया है। एंगल ऑफ मिनिमम डेविएशन, न्यूनतम विचलन कितना हुआ होगा बेटा? चमक गई बात ये। न्यूनतम विचलन की बात करते हैं डेल मीन, डेल मिनिमम जो होगा जिसकी बात करें अपन तो वो होगा टू आई माइनस ए, यही होगा। मैं अगर आई का मान निकाल लेता हूं तो क्या कहानी होती है उसकी चर्चा कर लेते हैं बेटा। देखो अगर न्यूनतम विचलन होता है तो यहां पर हमारे पास कोई भी रे ऐसे आई होगी, कोई भी रे, ये आई कोण पर आई होगी, ठीक है। तो बेटा मैं स्नेल्स का नियम लगाया, मैंने कहा म्यू सराउंडिंग साइन आई, देखना साइन आई Mu surrounding sine I equal to mu prism sine R, ये आर, और ये आर का मान कितना है न्यूनतम विचलन के लिए, क्योंकि आर वन बराबर are to बराबर आर हो जाएगा जो ए बाई टू के बराबर। अभी बताया मैंने कि R one plus R two का मान ए के बराबर होगा। अब कुछ नहीं है, म्यू सराउंडिंग तो एक ले लेंगे बेटा, अपन को किसका मान चाहिए बेटा, न्यूनतम विचलन का, तो इसको आखिरी में लिख देंगे, पहले आई निकाल लेते हैं फिर चक्कर खत्म हो जाएगा हमारा। तो लिखा साइन I equal to, देखना म्यू पी को क्या लिखूंगा, कोट ए बाई टू, यानी लिखूंगा कोस ए बट्टा दो बट्टा साइन ए बट्टा दो, ये तो हो गया कोट का मान। Sine A by two, sine A by two ऐसा कैसा लिख दिया बेटा मैंने, देखो साइन ए बाई टू ऐसा का ऐसा आ गया, तो हमारे पास साइन ए बाई टू से साइन ए बाई टू कट गया। अब देख क्या लिखूंगा, साइन तो ऐसा का ऐसा कोस को लिख दिया, साइन नब्बे माइनस ए बाई टू, ये मैंने किसको लिख दिया, क्योंकि साइन नब्बे माइनस ए बाई टू क्या हो जाएगा, कोस ए बाई टू हो जाएगा। ये साइन आई का मान आ गया बेटा। तो आई का मान कितना आया, आई का मान जो आया हमारे पास वो आएगा पाई बट्टा दो माइनस ए बट्टा दो। हमको तो न्यूनतम विचलन चाहिए, दो गुणा आई लिख दो, देखो ए बट्टा दो माइनस ए, ये हो जाएगा पाई माइनस टू ए। एक सौ अस्सी माइनस टू ए किसका मान आ गया बेटा, ये लो एक सौ अस्सी माइनस टू ए, ये न्यूनतम विचलन का मान आया। अगला क्वेश्चन बेटा, फिर से प्रिज्म का सवाल। बेटा प्रिज्म के सवाल बहुत ज्यादा आए हुए हैं, आप एक बार देखोगे उठाकर तो आपको मिलेगा कि प्रिज्म के सवाल सबसे ज्यादा मिले अपन को। हमारे को बोला गया एक angle incident for ray right at a refracting surface on prism of 45 degree. बेटा प्रिज्म का जो एंगल दिया गया है, देखो प्रिज्म का जो एंगल दिया गया आपको, एक मिनट बेटा कौन सा सवाल था, सवाल नंबर ये था। प्रिज्म का जो एंगल दिया गया आपको जैसे ये है, तो किरण के लिए आपतन कोण का मान, कोई भी रे हमारी आई है, ये 45 पे आई बेटा। फिर बोला गया है प्रिज्म का कोण 60 डिग्री, ये 60 डिग्री हुआ बेटा। यदि किरण प्रिज्म से न्यूनतम विचलन हो, विचलित होती है तो न्यूनतम विचलन कोण तथा प्रिज्म के अपवर्तनांक, पदार्थ का अपवर्तनांक क्या होगा। तो बड़ा वही बात फिर से आती है हमारी। देखो आपको डेल मिनिमम चाहिए तो वो लिखा जाता है टू आई माइनस का ए।
तो टू इंटू आई कितना, 45 माइनस साठ, तो 90 माइनस साठ कितना हुआ, 30 डिग्री। ये तो हमारा विचलन कोण हो गया। बात आई अपवर्तनांक की, तो क्या लिखूंगा, म्यू सराउंडिंग, यहां के लिए अपवर्तनांक का नियम लगा दो बेटा। न्यूनतम विचलन के लिए सा ए बट्टा दो होगा बेटा, जस्ट पहले वाला जो सवाल था, एक ही सवाल है देखो, यानी ये 30 डिग्री हो जाएगा बेटा। तो N one sine I equal to N two sine R, ये एक बट्टा अंडर रूट दो हो गया बेटा, ये म्यू पी हुआ और ये कितना एक बट्टा दो। तो देखो म्यू पी का मान कितना आ गया, म्यू पी का मान आ गया रूट टू, ये हमारे पास म्यू का वैल्यू। तो बेटा हमने कहा 30 डिग्री और रूट टू हमारा करेक्ट आंसर है। क्लियर हुआ? अगला क्वेश्चन, अब की बार कांच की पट्टिका का सवाल है, ग्लास स्लैब का सवाल है हमारा। बेटा ग्लास स्लैब में जो हमारे पास बात आती है शिफ्ट के बारे में, या मैं कह दूं डी अपेरेंट की बात करूं एक बार में, आभासी गहराई जो होती है वो होती है N two by N one into D. Real गहराई एन टू, एन टू किसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है, जिसमें रे जा रही है, जिसमें रे जा रही है, और एन वन किसका होता है, जिसमें से रे जा रहेगी। तो बेटा हमने कहा ग्लास स्लैब, उसने क्या कह रखा सवाल देखना, ये कोई ग्लास पट्टी का है बेटा, हमको बोला गया इसकी लेंथ कितनी बोल दी अपन ने, एल बोल दी, बबल है कहीं पर भी, ये इस तरह से लिख दिया मैंने, इसमें कहीं पर भी एयर बबल है बेटा, इसके लिए कितना है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ग्लास स्लैब इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया 1.5 mu, is 5 centimetre deep when view from the one surface. इधर से अगर कोई आंख देखती है तो इसको आभासी गहराई कितनी दिखाई देती है बेटा, 5 सेंटीमीटर दिखाई देती है। और इधर की आंख से देखा जाए तो कितनी दिखाई देती है, 3 सेंटीमीटर, यहां से 3 सेंटीमीटर दिखाई देती है। मान लिया ये एल है, तो अगर ये एक्स हुआ बेटा जी तो ये कितना होगा, एल माइनस एक्स। मैं तो कह रहा हूं दोनों ही चीजें निकाल लो, एल भी निकाल सकते हैं और एक्स भी। थिकनेस निकालनी है स्लैब की। तो पहले बेटा इधर से देखते हैं, आभासी गहराई के लिए डी अपेरेंट बराबर एन टू, ऐसे रे आएगी, ये नॉर्मल होगा, ऐसे चली जाएगी, तो ये एन टू हुआ by N one into real depth, ये हुई इक्वेशन नंबर 1। दूसरी अपेरेंट इक्वल टू N two, अब की बार रे ऐसे गई होगी बेटा और ऐसे वो शिफ्ट हो जाएगी हमारी।
N two by N one into L minus X, ये इक्वेशन नंबर दो हुआ बेटा। तो अपन को यही सवाल का सॉल्यूशन करना था कि आपको दो इक्वेशन है, यहां से x मिल गया, जब x का वैल्यू निकालोगे तो यहां पुट कर दो कितना, पिचहत्तर, पिचहत्तर हो जाएगा बेटा ये, तो 75 हो गया। x का वैल्यू कितना आ गया 7.5, तो मैं लिख देता हूं 3 into one point five equal to L minus X seven point five, तो L कितना आ जाएगा 12 सेंटीमीटर। तो करेक्ट आंसर क्या हुआ बेटा हमारा 12 सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट फिर एक बार प्रिज्म का सवाल हुआ बेटा। मैं कह रहा हूं प्रिज्म के सवाल बहुत बार आया हुआ है, लेकिन ये हमारा जनरल प्रिज्म की बजाय ये हमारे पास है जब एंगल बहुत छोटा है। बेटा हमने पढ़ा था कि अगर एंगल बहुत छोटा होता है तो डेल मिनिमम होगा A into mu minus one. इसने बोला कि ए का मान तो दिया गया कितना बेटा, अपन को बोला 10 डिग्री, नहीं प्रिज्म के कांच से बने पतले प्रिज्म का अपवर्तनांक कोण 10 है, अपवर्तनांक कोण ये संयोजन से विचलन रहित। बेटा ये जनरल हमारा फॉर्मूला होता है न्यूनतम विचलन का, जब कोण का मान छोटा हो, मतलब पतले प्रिज्म की बात करी जाए, हम कहें पतले प्रिज्म के लिए ये। अब उसने बोला कि देख बेटा बिना देखो विचलन रहित, इसने बोला combination produces dispersion without deviation. Del net कितना है बेटा जी zero, but del one plus del two बराबर जीरो लिखा गया। डेल वन को लिखूंगा A one into mu one minus one plus A two into mu two minus one बराबर जीरो। मुझे तो ए टू का वैल्यू चाहिए बेटा, ए टू का लिखूंगा A one mu one minus one upon mu two minus one, ये negative sign. A one value कितना दिया भाई दस डिग्री, म्यू वन कितना है एक पॉइंट चार दो, तो जीरो पॉइंट चार दो अपॉन म्यू टू कितना एक पॉइंट सात, तो जीरो पॉइंट सात जीरो। तो ये पॉइंट से पॉइंट हट गया बेटा, सात से जीरो से जीरो काट दिया, सात को छह से ये छह काट दिया, तो कितना मिला माइनस का सिक्स डिग्री। माइनस इस बात को बताता है कि जो दूसरा प्रिज्म रखा आपने उसको उल्टा रखा है। दूसरे प्रिज्म को कैसे रखा बेटा, उल्टा रखा है हमारा, तो वो हमारा माइनस को बताएगा। आंसर कितना आएगा छह। मतलब ऐसा हुआ कि ये कोई प्रिज्म था, दूसरा प्रिज्म जो आपने रखा वो इस तरीके से रखा, ये ए एंगल का ए वन का है, ये ए टू का। लाइट रे आई है, उसमें डिस्पर्जन तो हुआ बेटा, लेकिन जो डेविएशन है ये मीन डेविएशन जिस रे आई थी वैसे ये वापस चला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिर हमारे पास प्रिज्म का सवाल, the refractive index of the material of a prism is root two. Refractive index कितना है प्रिज्म का, root two. Angle of prism is तीस degree. One of two refracting surface of prism is made a mirror inward by silvering Coating, a beam of monochromatic light entering the prism from the other face will retrace its path after reflection from the silvered surface. Angle of incident. बड़ा एक सवाल जो थोड़ी देर पहले किया था वापस एग्जैक्टली रिपीट हुआ, केवल डेटा थोड़ा सा चेंज होकर। इसने बोला कि ये कोई प्रिज्म है, इसको अपन ने सिल्वर कर दिया, ये एंगल 30 डिग्री है, ये म्यू हमारा रूट टू टाइम्स है। और देख लेते हैं प्रिज्म मटेरियल ये हुआ, प्रिज्म एंगल ऑफ प्रिज्म ये हुआ हमारा, और क्या बोला गया है, light entering from after reflection, वापस रिट्रेस हो गई। ये लाइट रे आई है, आई एंगल पे ऐसे जाएगी वापस आ जाएगी। पूछा क्या अपन से बेटा, तो आपतन कोण आई का मान पूछा बेटा, ये आई पूछा है। वापस रिट्रेस होने का मतलब ये एंगल भी कितना होगा बेटा, आर्क। भैया आपने पढ़ा, फिर से बता दूं, R1 one plus R two बराबर ए के होगा, तो R2 तो जीरो हुआ, तो R1 किसके बराबर हुआ, ए के बराबर। लिखोगे N1 one sine I equal to N two sine R, sine R का मतलब कितना बेटा, 30 डिग्री। ये कितना होगा, एक बट्टे दो, तो एक बट्टा अंडर रूट दो हो गया। तो आई का मान कितना आया भाई, 45। कोई सोचने की जरूरत नहीं है, सीधा सवाल आ गया हमारा 45 डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है हमारे पास में बेटा एक तरीके से पोलराइजेशन का सवाल है, वेव ऑप्टिक्स का सवाल है। वैसे तो ये क्या कहा गया है कि यदि अपवर्तनांक म्यू वाले पदार्थ के किसी समतल पृष्ठ पर कोई अध्रुवित प्रकाश वायु आपतित आपतन करता है, किसी विशेष आपतन कोण आई पर यह पाया गया कि परावर्तित किरणें और अपवर्तित किरणें एक दूसरे के लंबवत है, निम्न में से कौन सी स्थिति सही है। समझाता हूं बेटा, ये हमारे पास कोई मीडियम था, इसका अपवर्तनांक म्यू है, यहां कोई लाइट रे आपतित हुई है। आपको बता दूं बेटा कि ये हमारी अध्रुवित प्रकाश अनपोलराइज्ड लाइट है। इसके बाद में ये कोण कहलाया हमारा आई, इस आई पी, आई को I P नाम दे दिया जाएगा। कब दे दिया जाएगा, जब यहां से टकराने के बाद जाने वाली जो लाइट थी हमारी वो कैसी है, 100% पोलराइज्ड है। <clears throat> ये कैसी बेटा, 100% पोलराइज्ड लाइट हुई हमारी। अगर ये 100% पोलराइज्ड है, दूसरी हमारी ये है। पहली बात तो इन ऐसी कंडीशन में इन दोनों के बीच में एंगल कितना होगा हमारा, 90 डिग्री। इन दोनों के बीच में एंगल हमारा 90 डिग्री होगा। तो आपको बेटा ये कंडीशन क्या मिली, और ये जो है अब देखो ऑप्शन क्या दिया अपन को, ऑप्शन पे चले हम लोग। तो बेटा आई बराबर साइन इनवर्स म्यू होता है क्या, चेक कर लेते हैं बेटा।
मैं आपको बता दूं आई या थीटा पी बराबर टेन इनवर्स म्यू होता है। ये कहां से आता है हमारे पास बेटा? जब हम लोग इसको बोलते हैं ब्रूस्टर लॉ या फिर ध्रुवक कोण के नाम से भी जानते हैं, ब्रूस्टर का नियम होता है हमारा ये। तो ये हमारे पास सत्य कथन है, जब ये हमारे को ऐसा कहीं भी नहीं दिया गया, ये गलत है, ये भी गलत हुआ बेटा। अब बोला परावर्तित प्रकाश ध्रुवित और इसके विद्युत सदिश आपतन तल के लंबवत, बिल्कुल सही बात है। मैंने कहा ना ये आपतन तल था, इसके लंबवत कंपन करेंगे, देखो ये ऐसे वाले कंपन बचेंगे, इसमें दोनों कंपन रहेंगे बेटा, इसमें ये भी रहेगा, ये आंशिक ध्रुवित होता है हमारा। तो इसका आंसर हमने देखा कि भाई ये तो सही है ही है। अगला, परावर्तित प्रकाश ध्रुवित है, इसका विद्युत सदिश आपतन तल के समांतर नहीं, आपतन तल के लंबवत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बेटा CLC जो कोर्स अवेलेबल करवाती है हमारी CLC की तरफ से बेटा टारगेट बैच नया चालू हो रहा है, ये उन बच्चों के लिए है जिन्होंने ट्वेल्थ पास करी है अभी, उसके लिए है NEET दो हजार तेईस चौबीस के लिए हमारा तेईस चौबीस के लिए हुआ बेटा। तो ये छह अप्रैल से हमारा चालू हो रहा है। नेक्स्ट हमारा फाउंडेशन कोर्स हुआ बेटा, ये इलेवेंथ ट्वेल्थ बच्चों के लिए है, जो बच्चा टेंथ पास करके इलेवेंथ में आएगा उसके लिए है, जो बच्चा ट्वेल्थ पास इलेवेंथ पास करके ट्वेल्थ में आएगा उनके लिए कोर्सेस है हमारे फाउंडेशन। ये भी 6 अप्रैल से नए स्टार्ट हो रहे हैं। और टू इन वन जो कोर्स हुआ हमारा वो उन बच्चों के लिए जिसने गलती से किसी कारणवश जो इलेवेंथ में कोचिंग ज्वाइन नहीं करी या नहीं पढ़ाई किए, उन बच्चों के लिए उनको ट्वेल्थ के साथ में जो इलेवेंथ से ट्वेल्थ में आए, ट्वेल्थ के साथ में इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों के सिलेबस को कवर कराया जाएगा बेटा। तो अगला ऐसा ही बैच बेटा नाइन्थ और टेंथ के सिलेबस के लिए होगा, जो बच्चा नाइन्थ से टेंथ में आएगा उनके लिए। CLC के द्वारा एनडीए का डिफेंस से जुड़ी हुई जो भी एग्जाम होती है एनडीए, उसका भी हमें कोर्स करवाया जाएगा। तो उसकी प्रिपरेशन के लिए जो है टेंथ, इलेवेंथ और twelfth moving, eleven to twelfth moving student के लिए ये हमारे पास प्री फाउंडेशन, जो बच्चा सिक्स से लेके टेंथ तक का कोई भी exams, olympiad, I IMO, ISO, ISO हुआ, अर्थ साइंस ओलंपियाड हुआ हमारा, एसटीएससी हुआ, एनएसटीएससी हुआ, ये सारी एग्जाम्स जो करवाता है प्री फाउंडेशन के लिए, छोटे बच्चों के लिए सिक्स से टेंथ के लिए, उसका बेस मजबूत करना ही प्री फाउंडेशन का मेन उद्देश्य है, ताकि इलेवन ट्वेल्थ में बच्चों को कोई दिक्कत ना आए। देखो बेटा हमारे जो सेंटर्स है, क्लासरूम जो सेंटर है CLC के, CLC ने ऑफलाइन सेंटर SIKAR, अलवर, जयपुर और जयपुर में दो सेंटर है बेटा यहाँ पर। तो आप इस कॉन्टेक्ट नंबर पे संपर्क कर सकते हैं अगर आपको ऑफलाइन एडमिशन लेना हो तो। और अगर आपको ऑनलाइन टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी है तो इसके लिए कोटा, बीकानेर, जोधपुर, दिल्ली, हिसार, ये हमारे टेस्ट सेंटर्स अवेलेबल है। नेक्स्ट बेटा ये हमारे पास सवाल आ गया अगला, PIR से जुड़ा हुआ क्या सवाल बोला, in total internal reflection when the angle of incident is equal to critical angle for the pair of medium media at the contact, what will be the angle of refraction। बिल्कुल साधारण सी बात बोली बेटा, इसने बोला भाई ये नॉर्मल है, ये हमारे पास कोई भी हमारा अपवर्तनांक रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ये लाइट रे इधर से इधर मूव करी, इसने बोला कि ये कोई भी एंगल था क्रिटिकल एंगल जिसे हम लोग कहते हैं, ये वो एंगल है जब ये कुछ इस तरीके से पास हो, तो ये एंगल कितना बन, आर का वैल्यू बेटा 90, तो रिफ्रैक्टिव एंगल कितना हुआ हमारा 90 डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर है, निम्न में से प्रकाश के किस वर्ण की तरंग दैर्ध्य वेवलेंथ क्या होती है? बेटा सब जाने विबग्योर, ये जो हमारे कलर्स होते हैं उनके लिए इधर जाएंगे तो लैम्बडा का वैल्यू बढ़ेगा, फ्रीक्वेंसी का वैल्यू घटेगा, एनर्जी का वैल्यू भी घटेगा। तो सबसे ज्यादा तरंग दैर्ध्य किसकी हुई बेटा? रेड की हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन अगला है, फिर एक सवाल प्रिज्म का आया बेटा, इसने बोला कि a ray is incident at an angle of incident I on one surface of small angle prism with an angle prism A, emergence normally from the opposite surface. If the refractive index of the material is this. देख बेटा फिर से वही सवाल है, कोई चेंज नहीं है। ये एंगल A है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है, लाइट रे हमारी इंसिडेंट हुई आई पर, आई पर इंसिडेंट हुई है, ये चली गई ऐसे जो यहां के परपेंडिकुलर है। क्या ये बात वही बात वापस आई कि R1 plus R2 बराबर किसके, A के, और R2 किसके बराबर हुआ बेटा, जीरो के, तो R1 का वैल्यू किसके बराबर आया, A के बराबर। ये R1 लगा दो स्नेल्स लॉ बेटा, लगाऊंगा N1 sin I equal to N2 sin R, sin R का वैल्यू कितना हुआ भाई, A के बराबर। बेटा एंगल बहुत छोटे छोटे, तो I बराबर किसके आ जाएगा बेटा, म्यू इंटू ए के। तो ये हमारा आंसर हो गया, कौन सा, फर्स्ट आंसर। बेटा प्रिज्म के सवाल इतने आ रखे हैं, आप खुद देखोगे एक बार तो बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है प्रिज्म हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन हुआ बेटा, फिर प्रिज्म का सवाल हुआ, find the value of angle of emergence from the prism refractive index of this. ये ऐसे आया बेटा, यहां टकराएगा क्योंकि ये लंबवत आया तो लंबवत यहां आ जाएगा, ये कोण कितना आएगा इसको चेक कर लेते हैं बेटा। ये 60 है, देखो ये 60 हुआ बेटा जी। अब देखो ये 60 हुआ तो ये कितना होगा हमारा 30, ये 30 है, ये 90 तो ये 60, ये 60 तो ये कितना 30, ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना रूट तीन। इस पीक्यू सरफेस के लिए स्नेल का नियम लगा दो, N one sine I equal to N two sine I E. ये रूट थ्री बाई टू, तो ई का वैल्यू कितना आया रे भाई? 60 डिग्री। तो इमरजेंट एंगल कितना आ गया? 60 डिग्री। इस प्रिज्म से जो रे बाहर निकलेगी वो कितने पे निकलेगी बेटा? 60 डिग्री पर इमर्ज होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन 15 नंबर। अब बोला गया एक लाइट रे है falls on a glass surface of refractive index root three at an angle of 60 degree, then the angle between the reflected and reflected ray would be. बेटा ये जो सवाल है, मैं तो कहता हूं ये सवाल पोलराइजेशन से हो जाएगा। थोड़ी देर पहले आपको पोलराइजेशन की कंडीशन बताई थी मैंने। ये लाइट रे आई, इस एंगल को थीटा पी कहूंगा, ये लाइट रे ऐसे चली गई हमारी और एक लाइट रे ऐसी चली गई, इन दोनों के बीच में एंगल कितना? 90। थीटा पी तभी तो कहेंगे जब ये दोनों कैसे हैं? परपेंडिकुलर। मैं तो ये कह दूं कि भाई थीटा पी का वैल्यू कितना बेटा? टेन इनवर्स म्यू होना चाहिए। बताओ टेन इनवर्स म्यू कितना दिया आपको? रूट तीन। बताओ ये कितना होगा थीटा पी का वैल्यू? 60 डिग्री। थीटा पी का वैल्यू 60 डिग्री, इसका मतलब क्या आपतन कोण यही तो हुआ? आई का मान 60 डिग्री है, इसका मतलब इन दोनों किरणों के मध्य कोण कितना होगा? 90 डिग्री। ये पोलराइजेशन का जुड़ा हुआ सवाल हुआ बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल है हमारे पास में 16 नंबर। बेटा 16 नंबर है कि transparent medium A and B are separated by a plane boundary, the speed of light in those medias are this and this. बेटा अलग अलग में स्पीड दी गई है। The critical angle of the ray of light for these two medium. देखो बेटा जी, ये मीडियम दिया गया है, मैं तो कहूं कि लाइट रे इसमें जो ट्रेवल करती है उसको म्यू वन बोल दिया और इसको क्या बोल दिया बेटा? म्यू टू बोल दिया। देखो मैं कह दूं कि we one, देखो V one upon V two equal to N two by N one, ऐसा होता ही है हमारा। म्यू बोल दो चाहे एन बोल दो बेटा, v समानुपाती एक बट्टा एन, तो we one का वैल्यू एक पॉइंट पांच गुणा दस की पावर आठ बट्टा दो गुणा दस की पावर आठ, ये कैंसिल हो गया तो आ गया थ्री बाई फोर। ये किसका वैल्यू आया? N two by N one आया। परंतु अगर मैं लिखूं, चलो एक बार इसको ऐसा रख लेते हैं, N two by N one, मैं लिखूंगा क्रिटिकल एंगल। बेटा क्रिटिकल एंगल क्या लिखा जाएगा? आईसी, आईसी को लिखूंगा साइन इनवर्स, तब ये एंगल कितना हो जाएगा बेटा? 90। तो साइन इनवर्स लिखा जाएगा mu one sine I तो ये चला गया mu two by mu one, ये हमारे पास फंडा बन गया। म्यू टू कितना हुआ बेटा हमारा, ये mu two by mu one सीधा लिख दो, sine inverse zero point seven five, this is the critical angle, ये हमारा फर्स्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब आया हमारा लेंस के बारे में सवाल आया बेटा। तो लेंस के बारे में अपन बात करें हैं, क्या करें बात, देखो हमको बोला गया कि a plano convex lens fit exactly into a plane concave lens, है ना। Plano convex lens fit exactly into plano concave lens, their plane surface are parallel to each other. If lenses are made of different material of refractive index mu one and mu two and radius r of curvature of the curved surface of the lens, then the focal length of the combination. क्या कहा फिर समझ लेते हैं बेटा। समतल उत्तल और समतल अवतल लेंस एक दूसरे के ऊपर पूर्णतः ठीक बैठे हैं, समतल सतह आपस में समांतर है बेटा। समतल उत्तल, एक तो हमारे पास में ये लेंस हुआ, देखो दूसरा लेंस हमारे पास कुछ ऐसा हुआ, ये लेंस, दो लेंस हो गए, समतल उत्तल समतल अवतल, ये समतल उत्तल समतल अवतल, इसकी रेडियस are, इसकी रेडियस भी आर। देख लेते कौन सा क्या क्या बेटा। पतले समतल उत्तल लेंस यानी प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो हुआ बेटा, प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो हमारे पास क्या है, म्यू वन, और इसका कितना बेटा, म्यू टू। मैं कह लेता हूं पहले एफ वन निकाल लेता हूं, बराबर mu one minus one into one by R one, केवल इतना ही रहेगा क्योंकि ये हमारे पास में लेंस की रेडियस कितनी हो जाएगी, इंफिनिटी। तो अगला लिखूंगा one by F two mu two minus one into, देखो बेटा क्या लिखा जाएगा, ये हमारे पास जीरो और ये कैसा हमारा पॉजिटिव, तो ये इंफिनिटी तो zero plus one by R. हम लिखेंगे one by F equivalent one by F one plus one by F two, क्या बन जाएगा, mu one minus one plus mu two minus one upon R. ये हमारे पास किसका वैल्यू आ गया बेटा, और सॉरी ये नेगेटिव आएगा यहां, यहां नेगेटिव था हमारा तो यहां नेगेटिव रहेगा, तो लिखा जाएगा mu one minus mu two upon R हुआ। चेक कर लेते हैं बेटा हम लोग सवाल में आंसर, तो ये R upon mu one minus mu two, तो फर्स्ट आंसर इसका करेक्ट आंसर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल हमारे पास, दो identical plano convex lens ये तो हो गया ये वाला। Two identical glass refractive equiconvex lens of focal length of each F kept in contact, the space between the two lenses is filled with water, this then focal length becomes for combination. बेटा क्या बोला, दो उत्तल लेंस है, कैसे हैं बेटा हमारे, उभय उत्तल, यानी ये वाले लेंस, एक ये लेंस हो गया बेटा और एक ये लेंस हो गया, इसकी फोकस एफ, इसकी फोकस एफ। अगर आप इन दोनों का रिजल्टेंट देखोगे, पहली बात तो वन बाई एफ वन जिसको मैंने नाम दे दिया, तो बेटा इसके, इसका नाम हमारे पास है एफ। देखो बेटा हमने बोला कि भाई इस वाले के लिए देखो बोला focal length F each are kept in contact, इन दोनों का फोकल लेंथ क्या हुआ बेटा, एफ हुआ। तो मैंने क्या कह दिया बेटा कि वन बाई एफ किसी एक की लिख लेता हूं फोकस, क्या लिखूंगा, mu minus one, one by R plus one by R, तो वैल्यू आएगा two mu minus one upon R. ये तो हुआ वन बाई एफ। अब इसमें मीडियम भर दिया गया, focal length F each are kept in contact, तो बेटा अब दोनों को भर दिया गया ऐसा, तो नई फोकल लेंथ क्या हो जाएगी, तो मैं क्या कहता हूं नई फोकल लेंथ के लिए one by F plus one by F equal to one by F equivalent. ये तो फोकल लेंथ किसकी होगी बेटा हमारी, ये फोकल लेंथ जो हुई है वो हमारी हुई है उन दोनों कॉन्वेक्स लेंस की, इसकी और इसकी, इसकी निकालनी है बेटा अपन को। इसकी तो कैसे निकालते हैं हम लोग, ये आर ऐसे इंसिडेंट मान लिया अपन ने, तो लिखूंगा वन बाई एफ डैश बोल दिया इसको, वो लिखा जाएगा mu minus one into one by R one minus का और माइनस वन बाई are, तो ये लिखा जाएगा माइनस का two into mu minus one upon R. अब देखते हैं बेटा ये आ गया हमारे पास में। अब एक बात, इसका थ्री बाई टू है ग्लास का, यानी इसका जो म्यू है आपका वन बाई एफ की जगह वो लिखा जाएगा two into three by two, पहले लिखेंगे हम लोग थ्री बाई टू, तो बचेगा कितना one by two upon R. तो ये कितना बचा बेटा वन बाई एफ की जगह वन अपॉन are बच गया। अब आगे चलते हैं वापस बेटा, हम लोग यहां भी वही लिखते हैं, यहां पर वैल्यू कितना हमारा फोर बाई थ्री, ये वैल्यू है फोर बाई थ्री, तो ये बचेगा माइनस का टू बाई थ्री, भाई फोर बाई थ्री तो ये कैंसिल हो गया बाई are, ये बचेगा हमारे पास। ये किसका वैल्यू आया, वन बाई एफ डैश का वैल्यू आया बेटा, तो हम लोग लिखेंगे plus one by F dash. देखो वन बाई एफ बेटा इसको क्या लिख सकता हूं, वन बाई are को माइनस का टू बाई थ्री एफ लिखा जा सकता है।
One by F plus one by F minus का टू बाई थ्री एफ, यानी अगर आप एलसीएम लोगे तो two, three into two, six minus two, four by three F आया पॉजिटिव। तो एफ इक्विवेलेंट कितना आएगा, थ्री एफ बाई फोर, ये एफ इक्विवेलेंट का वैल्यू आया, मतलब जो आंसर आएगा वो थ्री बाई फोर एफ आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा कॉम्बिनेशन का सवाल था ये। अगला वैसा ही सवाल हुआ कि दो similar thin equiconvex lens of focal length F each are kept, ये तो वही सवाल हो गया क्या, kept coaxially in contact with each other such that the focal length of the combination is f1. When the space between the two lenses is filled with glycerine which has the same refractive index of 1.5 as that of the glass, then the equivalent focal length f2, the ratio of f1 f2. Ditto सवाल वो का वो है हमारा, कोई चेंजेस नहीं है। पहले वही उत्तल लेंस बना लेते हैं बेटा दोनों के दोनों, इसकी रेडियस r, इसकी भी रेडियस r, फोकस दूरी f के दो समान पतले, बेटा देखना इसको लिखूंगा मैं एक बट्टे f को, पहले f लिखता हूं, mu minus one into one by R plus one by R, तो लिखा जाएगा two into mu minus one upon R. ये किसका वैल्यू आया, वन बाई एफ का। और सुन, क्या इसकी पूरे की इक्विवेलेंट लिखेगा तो एफ वन जो आएगा जो आपको दे रखा है वो क्या लिखा जाएगा, one by F plus one by F, यानी चार mu minus one upon R, ये value one by F one आया। क्लियर है ये बात? अब बात करता हूं आगे थोड़ा सा और। मैंने बोला कि भाई मैंने ये लेंस वो बन गया नीचे, क्यों? क्योंकि भाई ऐसा मीडियम भरा था हमने, तो ये नया मीडियम भर दिया अपन ने, तो इसका एफ डैश बोल दिया मैंने। एफ डैश को क्या लिखेगा, mu minus one into minus one upon R minus one upon R two mu minus one upon R into minus, ये किसका वैल्यू आया, वन बाई एफ डैश का। क्लियर है ये बात? और सुन बेटा, मैं ये कह दूं कि भाई मुझे वन अपॉन एफ टू चाहिए, तो वन अपॉन क्या लिखा जाएगा, small F plus one upon small F plus one upon F dash, यानी टू बाई एफ माइनस, इसको लिखूंगा two mu minus one upon R. और देख बेटा, यहां से मैं वन बाई एफ का वैल्यू ये लिख दूंगा यहां से, तो लिख देते हैं बेटा हम लोग, तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास में फोर, एक मिनट, हाँ ये हमारे पास two mu minus one, four mu minus one upon R minus two mu minus one upon R, तो बचेगा कितना बेटा, वन अपॉन एफ टू का जो वैल्यू बचा है वो बचा है टू Mu minus one upon R. हमें क्या चाहिए, F one by F two, यही चाहिए अपन को। तो मैं क्या कह देता हूं बेटा, रेशियो चाहिए अपन को F one by F two. तो मैं क्या कहता हूं बेटा, वन अपॉन एफ वन को लिख दिया यहां पर, one upon F one equal to four mu minus one into R. देख लो ये हमारे पास आंसर आया, इधर से मतलब ये आया, दोनों को डिवाइड करोगे बेटा ये ऊपर चला जाएगा तो F one by F two equal to ये कैंसिल हो जाएगा वन इस टू टू, ये हमारा करेक्ट आंसर। तो वन इस टू टू हमारा आंसर मिला इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा ट्वेंटी वन, क्या सवाल बोला, एक लेंस ऑफ लार्ज फोकल, अब की बार हम बात करें large focal length large aperture is best suited as the objective of an astronomical telescope since. देखो बेटा, large aperture contributes to quality and visibility of the image. देखो अगर आप टेलीस्कोप की बात करते हैं बेटा तो आप ऑब्जेक्टिव लेंस ये लिया करेंगे और आई पीस लेंस ये लिया करेंगे। वृद्ध द्वारक गुणता दृश्यता के लिए योगदान करता है। जितनी ज्यादा रेज आएगी क्या उसकी इंटेंसिटी विजिबिलिटी बढ़ जाएगी बेटा हमारी। भाई ये द्वारक जो हुआ ये ज्यादा होगा तो विजिबिलिटी बढ़ जाएगी, तो सही बात है ये हमारी। A large area of objective ensure better light gathering power, बिल्कुल सही बात है भाई, बेटर गैदरिंग पावर होगी हमारी। अगला, a large aperture provides a better resolution, बिल्कुल सही बात है बेटा। रिजोल्यूशन क्या होता है हमारा, ये होता है A upon one point two two lambda, तो ए ज्यादा होगा तो रिजोल्यूशन क्या होगा हमारा, ज्यादा होगा, यानी सही आंसर है, चारों सही है बेटा इसके लिए, तो करेक्ट आंसर क्या हुआ हमारा, चार। नेक्स्ट क्वेश्चन बाईस, ए कॉन्वे कॉन्वेक्स समान एक्स के अनुसार डी दूरी पर एक 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी का उत्तल लेंस, तो 5 सेंटीमीटर फोकस दूरी का एक अवतल लेंस बी रखा गया है। बेटा ये हमारे पास 20 सेंटीमीटर का है, ये हमारे पास 5 सेंटीमीटर का है और माइनस पांच का हुआ। ये हमारे पास डी दूरी पर रखा गया है। आपतित समांतर ए पर आई, बी से निकलने वाली रे कैसी गई हमारी, समांतर गई है। तो बोला गया डी क्या होगा, जो इसके लिए फॉर्मूला होता है वो one upon F equivalent equal to one upon F one plus one upon F two minus one upon F one F two into D लिखा जाता है बेटा।
ये हमारे पास 22 नंबर का हुआ। अब बात आई कि F1 F2 को सब वैल्यूज रखेंगे हम लोग, तो रखते हैं बेटा। अब बोला कि इसने समांतर आई समांतर चली गई, जो इक्विवेलेंट काम कर रहा है क्या वो कहीं बेंडिंग ला रहा है क्या? तो फोकस कितना हो गया, वो समांतर आई समांतर, पैरेलल आई पैरेलल निकल गई, तो उसके लिए फोकस कितना हो गया इन्फिनिटी, तो पावर कितना हो गया हमारा जीरो। तो इसका वैल्यू कितना हुआ रे भाई जीरो। हमको किसका वैल्यू चाहिए, डी का वैल्यू। मैं पुट कर देता हूं, one upon twenty minus one upon five minus D upon twenty into minus five equal to zero. देखो बेटा ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो वन अपॉन ट्वेंटी को उधर भेज दूंगा मैं, वन अपॉन ट्वेंटी माइनस का plus one upon five equal to D upon twenty into five. ये लो एलसीएम ले लेते हैं बेटा, ट्वेंटी आया माइनस का वन प्लस का four equal to D by twenty into five हो गया। ट्वेंटी ने ट्वेंटी को मार दिया बेटा, ये थ्री बचा, थ्री इंटू फाइव कितना फिफ्टीन, तो डी का वैल्यू कितना आया बेटा फिफ्टीन। सवाल का आंसर देख लो, ये हमारे पास फिफ्टीन सेंटीमीटर आया। क्लियर है ये बात। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, नेक्स्ट हमारे पास लेंस और मिरर का कॉम्बिनेशन का सवाल हुआ। क्या बोला गया बेटा कि 30 सेंटीमीटर फोकस, ये इसकी फोकस कितनी है 30 सेंटीमीटर, 60 सेंटीमीटर दूरी पर ये जो भी है यहां पर 60 पे एक ऑब्जेक्ट रखा गया है। एक समतल दर्पण मुख्य अक्ष के लंबवत तो 40 सेंटीमीटर दूर रखा गया, अंतिम प्रतिबिंब निम्न बिंदु पर बनेगा। अंतिम प्रतिबिंब कहां बनेगा? सबसे पहले लेंस से कहां इमेज बनेगी वो निकालते हैं। लेंस फॉर्मूले से one upon F plus one upon U. Focus कितना दिया बेटा? फोकस दिया आपको 30 सेंटीमीटर, 30 रियल ऑब्जेक्ट है तो कितना माइनस साठ एलसीएम आएगा, दो माइनस एक कहां पर बना वन अपॉन सिक्सटी, यानी वी कहां बनेगा साठ पे बनेगा बेटा। इमेज बनेगी प्लस साठ पे, यानी जो रे आई हमारी, देखो बेटा ऐसे रे आई, इमेज कहां बनेगी आपकी साठ पे बननी चाहिए थी यहां, परंतु क्या साठ पे बननी चाहिए थी, परंतु क्या बीच में ही मिरर आ गया, यानी ये वर्चुअल इमेज बनेगी बेटा, I L नाम दिया। यहां से कितने में बनेगी ये बीस पे, मिरर से कितने पे, क्योंकि चालीस से हुआ, यहां से साठ पे हुई तो यहां से कितने पे बीस पे बनी थोड़ी इमेज हमारी, नहीं, इसके लिए ये वर्चुअल इमेज बनेगी। तो बेटा सोचो ये बीस पे है तो क्या बीस पे टकरा के वापस इमेज बन जाएगी यहां, इसको I am कह दिया मिरर के कारण। ये कितनी डिस्टेंस पे बनी है इधर बीस पे बनी है, देखो ये बीस पे बनेगी। अब सोच क्या ये रेई इसके लिए वापस जाएगी, इस लेंस के लिए ये इमेज कितनी डिस्टेंस पर है बेटा बीस पे, ये चालीस ये बीस तो ये भी बीस बेटा। मैं कह देता हूं, देखो यहां एक डायग्राम बना देता हूं अलग से, ये कोई ऑब्जेक्ट था, रे आई हमारी, टकरा के ऐसी चली गई, वो जानी चाहिए थी कहां पर बेटा, 60 सेंटीमीटर पे, लेकिन बीच में एक मिरर आ गया था, उस मिरर ये कितनी डिस्टेंस पे बेटा, 20 सेंटीमीटर पे इमेज बनी। क्या वापस टकरा के ऐसे आएगी रे हमारी? तो ये इमेज, ये जो इमेज I L बनी थी लेंस के कारण से, वो इसके लिए ऑब्जेक्ट का काम करेगी, और ये ऑब्जेक्ट का इमेज यहां कहां बन जाएगा, I am mirror से इमेज, वो कितने बनेगा, 20 पे ये ऑब्जेक्ट है तो 20 पे इमेज, तो ये डिस्टेंस कितनी बची बेटा आपकी, 20 सेंटीमीटर, क्योंकि ये कितनी टोटल 40। तो क्या लेंस के लिए अब नया ऑब्जेक्ट यहां है, तो हम लेंस के लिए अगेन लगाएंगे 1 upon V equal to 1 upon F, F कितना था हमारा 30 माइनस 1 अपॉन 20, तो हमारे पास वैल्यू आएगा 60, then 2 minus 3, then minus का 1 बाई सिक्सटी, यानी v जो आएगा फाइनल, जो v dash बोला मैंने, माइनस सिक्सटी पे। ओहो, इसका मतलब क्या वर्चुअल इमेज आई रे यार, ये कैसी इमेज आई बेटा, वर्चुअल, यानी जो रे बनेगी आपकी वो कहीं ऐसे चली गई और उसके कारण से जो इमेज बनेगी वो यहां से कितने बनेगी, 60 पे बनेगी, माइनस साठ का मतलब उधर ही बनेगी। तो मिरर से कितने पे बनेगी बेटा, 20 पे बनेगी वर्चुअल इमेज। आंसर देखते हैं, 30 सेंटीमीटर नहीं, 30 सेंटीमीटर नहीं, 20 centimetre from the plane mirror it would be virtual, 20 centimetre lens it would be real, गलत बात है। तो कौन सा आंसर है हमारा, 3 नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास बेटा, A biconvex lens has radius of curvature 20 centimeter each. If refractive index of material of lens is 1.5, the power of the lens is. तो बेटा हमको क्या बोला गया है, उत्तल लेंस है हमारा, कुछ नहीं है, फोकस निकालना है। ये म्यू दिया गया 1.5, ये आर दिया गया 20 सेंटीमीटर। तो बेटा फोकस निकालने का तरीका होता है mu minus one into one by R one minus minus plus हो जाएगा वन बाई are to. तो एक पॉइंट पांच म्यू का वैल्यू तो जीरो पॉइंट पांच एक बट्टे दो, ये हो जाएगा एक बट्टा बीस, एक बट्टा बीस, तो एक बट्टे दस, तो ये अगेन कितना हो गया एक बट्टा बीस। ये किस में आया बेटा, सेंटीमीटर में, ये सेंटीमीटर में है। अगर इसको मीटर में करूंगा तो 100 से डिवाइड करूंगा, ये क्या आ गया मीटर, तो कितना आ जाएगा प्लस का फाइव डी। ये हमारा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास 25, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट एंड रेनबो का सवाल है। ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट में हमारे माइक्रोस्कोप हुआ, टेलीस्कोप हुआ, सिंपल माइक्रोस्कोप हुआ, ये हमारे इसमें आएंगे। आई के बारे में हुआ। बेटा सबसे पहला सवाल, for a normal eye the cornea of eye provide a converging power of 40 D। यानी जो आंख का जो लेंस होगा बेटा, जैसे मान लो मैंने कहा कि भाई हमारे पास में ये कोई लेंस है बेटा, ये 40 डी का लेंस हुआ। दूसरा लेंस बोला गया least converging power of eye lens behind the cornea is 20 D। Again एक कन्वर्जिंग लेंस लगा गया हमारा, कितने का बेटा, 20 डी का, ये 40 डी का हुआ। तो इसकी इक्विवेलेंट पावर कितनी हो गई बेटा, पावर होगी 20 प्लस 40, तो ये कितनी हुई बेटा, 60 डी हो गई। ये तो हमारी पावर आ गई। हमको बोला गया है कि रेटिना व लेंस के बीच की अनुमानित दूरी, बेटा ये जो दूरी होगी मतलब यहां कन्वर्ज करेगा रेज को, यानी ये अपने फोकस पे कन्वर्ज करेगा। ये फोकस कौन सा, इक्विवेलेंट, इन दोनों का इक्विवेलेंट फोकस बनेगा, वो निकाल लेंगे हम लोग। ये इक्विवेलेंट पावर आई, इसे लिखेंगे वन बाई एफ। तो एफ को लिखा जाएगा बेटा वन बाई सिक्सटी, ये किसमें हमारा, तो बेटा ये मीटर में आएगा, इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो five by three, one point six seven. तो आंसर क्या मिला अपन को, फर्स्ट आंसर मिला। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, यदि अभिदर्शक लेंस की फोकस दूरी बढ़ाई जाए, focal length of objective lens increased then magnifying power. बेटा माइक्रोस्कोप और टेलीस्कोप दोनों की बात करी गई है, मैं तो कह देता हूं माइक्रोस्कोप में जो बात आएगी बेटा वो प्रोपोर्शनल होएगा वन अपॉन एफ नोड के, और जो टेलीस्कोप में मैग्निफिकेशन होता है वो प्रोपोर्शनल होता है एफ नोड के। आप देखना इसका फॉर्मूला आपको जो मिलेगा माइनस का F naught by F E, अगर रिलैक्स आई से देखते हैं तो, या मैं जनरलाइज फॉर्म लिख दिया, इसका मतलब अगर माइक्रोस्कोप का मैग्निफिकेशन देखा जाए तो बेटा फोकस बढ़ने पर, ऑब्जेक्टिव लेंस इंक्रीज होने पर माइक्रोस्कोप विल इंक्रीज, गलत बात। माइक्रोस्कोप टेलीस्कोप बहुत गलत बात, microscope telescope both decrease, microscope will decrease and telescope will increase. ये हमारा आंसर होगा fourth. Next question, astronomical telescope है बेटा, बोला गया है कि has objective and eyepiece of focal length, दोनों की हमको क्या दी गई बेटा, फोकस दी गई है। To view an object 20 centimetre away from the objective the lens must be at a distance of, दोनों के बीच में क्या डिस्टेंस होनी चाहिए दोनों लेंस के बीच में। देखो बेटा, ये देखो, ये 4 सेंटीमीटर है और ये हमारा 40 सेंटीमीटर है बेटा जी। यहां पर ऑब्जेक्ट रखा कितने पर, 200 सेंटीमीटर पे। अगर आप जनरलाइज बात करेंगे लेंथ की, लेंथ का मतलब दोनों के बीच का डिस्टेंस, वो लिखा जाएगा F O plus F E, ये होना चाहिए। समझ में आ गई बात ये? अब देखो बेटा क्या करें इसके लिए बेटा, तो हमने कहा पहले इमेज तो बनाओ, कहां बनेगी बेटा, one upon V equal to one upon F plus one upon U. ये किसके लिए है हमारी, ऑब्जेक्टिव के लिए। एफ का वैल्यू कितना है बेटा, 40 सेंटीमीटर। देखो अब बात करें हम लोग यू, यू माइनस का one upon two hundred, sorry two hundred, LCM लिया गया तो 200 आया बेटा, कितना मिलेगा, पांच माइनस एक, चार बट्टे दो सौ बराबर एक बट्टे पचास। तो v का वैल्यू कितना आया, प्लस पचास सेंटीमीटर। यानी इसके कारण से जो इमेज बनेगी बेटा वो 50 पे बनेगी। इतनी बात तो सबको समझ आई। अब बात ये समझ, इसके कारण से आपको दिखाई तब देगा जब ये जो बनने वाली जो भी इमेज बनी है हमारी, जो 50 पे बनी है बेटा, वो इमेज क्या इस लेंस के ऑप्टिकल सेंटर और इसकी फोकस के बीच होनी चाहिए। अगर उससे ज्यादा हो गई है, मतलब अगर फोकस से बाहर हो गई तो कभी भी उसका इमेज दिखाई नहीं देगा। तो ऑप्टिकल सेंटर मान लेते हैं इसके फोकस पे बनी हो, तो ये डिस्टेंस कितनी है हमारी, 4, तो 50 प्लस, ये इसके लिए नहीं आया, ये हमारा क्या हुआ, V O plus F E आया बेटा, तो 50 प्लस 4 सेंटीमीटर इतना होना चाहिए, 54 सेंटीमीटर। तो हमारे पास आंसर आ जाएगा 54 सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, अब, अब हमारे पास आंख का सवाल हुआ। A person can see clearly object only when they lie between 50 and 400 centimeter. 50 और 400 सेंटीमीटर के बीच में आंख देख सकती है। In order to increase the maximum distance of distinct vision to infinity, यानी वो क्या कहता है कि भाई हमारे पास में जैसे मान लो कि ये हमारा आंख था, आंख था, वो किसी भी ऑब्जेक्ट को देखना चाहता है जो किसी डिस्टेंस पर रखा गया है। ऑब्जेक्ट कितने डिस्टेंस पर रखा गया बेटा, तो अधिक से अधिक कितना देख सकता है, 400, यानी 400 सेंटीमीटर पे एक ऑब्जेक्ट को रख दिया गया, उसको देखना चाहता है तो क्या होगा बेटा जी, मैं ये कहता हूं कि भाई अगर इसको देखना चाहता है तो कुछ इस तरीके का लेंस चेक करते हैं एक बार। ये रे आई हमारी, ये डाइवर्स, सॉरी उल्टा लगा दिया मैंने लेंस बेटा, देखो देखो बेटा, ये हमारे पास में जो सवाल था उसके लिए वाला कि भाई वस्तुओं के सुस्पष्ट देखना है, 50 सेंटीमीटर 400 सेंटीमीटर दूरी के बीच किसी वस्तु को सुस्पष्ट देखा देख सकता है। सुस्पष्ट दर्शन की अधिकतम दूरी को अनंत तक करने के लिए उस व्यक्ति को किस प्रकार के शक्ति का यूज करना चाहिए। देख बेटा क्या बोला कि 400 सेंटीमीटर तो उसे दिखाई देता है, ये तो इसका दूर बिंदु हुआ, फार पॉइंट। ये चाहता है कि अनंत पे जो वस्तु है हमारी उसको भी देखे। बेटा अगर अनंत पे कोई वस्तु है तो उसके लिए इस तरीके का अगर आप लेंस को यूज करोगे तो क्या कर देगा, इस, इसके कारण से इमेज को ये थोड़ा पास ले आएगा। ये कहां बना देगा इसकी इमेज को, ये ऑब्जेक्ट की इमेज यहां बन जाएगी, कितने पे, 400 पे, उसके कारण से इसको दिखाई देने लग जाएगा। ये लेंस आपको इस तरीके, ऑब्जेक्ट कहां था, इंफिनिटी से शिफ्ट कहां हो गया इस लेंस के कारण से बेटा, 400 सेंटीमीटर पे, यानी v का वैल्यू आया माइनस का 400 सेंटीमीटर और u कितना बेटा, माइनस इंफिनिटी। तो हम लोग लिखेंगे one by v minus one by U बराबर वन बाई एफ। U का वैल्यू इंफिनिटी तो ये जीरो हो गया, minus one by four hundred equal to one by F हो गया बेटा। क्लियर है? तो वन बाई एफ को क्या कहते हैं, पावर, जबकि ये किस में आया बेटा, सेंटीमीटर में। मैं मीटर में लिख दूं अगर तो 400 ये मीटर में आ गया, तो ये पावर होगी जो डायप्टर में आएगी, माइनस का 0.25 डी, यानी इस लेंस का हम लोग यूज करेंगे और पावर हमारी ये रहेगी। अगला सवाल, resolving power of an instrument, instrument microscope. बेटा रिजोल्विंग जो पावर होती है वो प्रोपोर्शनल वन अपॉन लैम्बडा के होती है, यानी वन अपॉन लैम्बडा के जो हमारी रिजोल्विंग पावर होती है माइक्रोस्कोप की वो ये लिखी जाएगी। यानी इसको जो लिखने का प्रॉपर जो वैल्यू होता है वो तो हमारा होता है बेटा 1.22 लैम्बडा 2 म्यू साइन थीटा, ये होता है बेटा। मतलब मैं ये कह दूं resolving power 1 resolving power 2 equal to lambda 2 by lambda 1। Lambda 2 छह बट्टे चार तीन अनुपात दो हुआ बेटा। तो आंसर क्या है हमारा, थ्री इज टू टू आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला थ्योरेटिकल सवाल फिर से। एक astronomical refracting telescope will have large angular magnification and high angular resolution with it has objective lens of. बेटा large angular magnification, high angular resolution, तो ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए क्या होना चाहिए? मैं आपको बता दूं बेटा, ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए अगर मैग्निफिकेशन की बात करी जाए तो माइनस का F O by F E. क्या ऑब्जेक्टिव ज्यादा होगा तभी तो ये ज्यादा होगा यार।
कुछ भी कर ले, मैं इसको ऐसा लिख दिया F O by U E. अगर ऑब्जेक्टिव ये ज्यादा तो तभी ये ज्यादा हुआ। और रिजोल्विंग पावर की बात करी जाए टेलीस्कोप के लिए, वो one sorry A upon one point two two lambda, A ज्यादा होगा तो रिजोल्विंग पावर भी ज्यादा, तो लार्ज तो फोकल लेंथ तो लार्ज ही डायामीटर होना चाहिए। डायामीटर मतलब ए जो हुआ हमारा वो भी ज्यादा होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, pick the wrong statement in the contest with the rainbow. Rainbow के लिए बेटा देखो, कोई प्रेक्षक इंद्रधनुष तब देख सकता है जो सूर्य उसके सामने, गलत बात बिल्कुल बेटा। जब भी आपको रेनबो दिखाई देता है सूरज पीछे होता है, सन, हम इधर देखते हैं अपोजिट टू द सन, हम अपोजिट मुंह करके खड़े होते हैं तो अपन को रेनबो दिखाई देता है। मैं तो कह रहा हूं यही हमारा गलत स्टेटमेंट हो गया। बाकी क्या बोला गया, इंद्रधनुष सूर्य के प्रकाश के विक्षेपण, अपवर्तन और परावर्तन का संयुक्त प्रभाव होता है। सही बात है। जब किसी जल की बूंद में प्रकाश की किरणें दो बार आंतरिक परावर्तन करती है तो इंद्रधनुष बनता है द्वितीय वाला, सेकेंडरी। सेकेंडरी में दो बार हमारा, जैसे मैं आपको बताऊं कि भाई अगर प्राइमरी की बात करी जाए, इस तरीके से प्राइमरी बनेगा बेटा हमारा। क्लियर हो गई बात। ये वॉयलेट होगा, ये हमारा रेड होगा। अगर मैं सेकेंडरी की बात करता हूं बेटा जी, ऐसे आएगा, ऐसे गया, ऐसे जाएगा, फिर ऐसे आएगा, इसमें दो कलर्स हमारे, ये रेड होगा, ये वॉयलेट होगा। ये जो रेनबो होता है सेकेंडरी वाला, ये इस वाले के ऊपर की तरफ बनता है हमारा, समझ गए बात को, ये इसके ऊपर की तरफ बनता है। तो हमने कहा कि भाई द्वितीय इंद्रधनुष में वर्णों का क्रम उत्क्रमित हो, ये भी बात सही है, ये सही, ये सही, ये सही, पर ये गलत, तो यही हमारा आंसर हो गया, गलत पूछा इसमें। 32 नंबर क्वेश्चन, फिर अगेन रेनबो का सवाल, during the cloudy day primary and secondary rainbow may be created then the, बेटा जो बादलों के समय में प्राथमिक और द्वितीय रेनबो जो बनता है, द्वितीय इंद्रधनुष दो बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन, सही लिखा भी बेटा मैंने जस्ट पहले, देखो यही तो बताया, ये सेकेंडरी और ये प्राइमरी रेनबो प्राथमिक इंद्रधनुष के ऊपर बनता, बिल्कुल करेक्ट बात बोली मैंने, मैंने बोला प्राथमिक इंद्रधनुष के ऊपर बनेगा, फिर बोला द्वितीय इंद्रधनुष एक बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन गलत, प्राथमिक दो बार गलत, प्राथमिक दो बार गलत बात हुआ। बेटा पहली बात तो दो बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन, आंतरिक परावर्तन से के कारण और प्राथमिक इंद्रधनुष के ऊपर बनता है, तो ये हमारे पास पहला हुआ। हम लोग आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, 33। अगला सवाल क्या बोला कि astronomical telescope, refracting telescope is being used by an observer to observe a planet in a normal adjustment. Normal adjustment का मतलब हुआ कि अंतिम इमेज कहाँ बनी बेटा हमारी, इन्फिनिटी पे बनी है। तो सबसे पहला बात आया मैग्निफिकेशन। मैग्निफिकेशन को क्या लिखूंगा बेटा, F O upon F E, ये नेगेटिव। लेंथ को क्या लिखूंगा बेटा, F O plus F E लिखा जाएगा। ये हमारा कंडीशन हुआ। ये हमारे पास एफ ओ कितना दिया गया, 20 मीटर। 20 मीटर को सेंटीमीटर में बदल दूं तो 2000 हो जाएगा बट्टा 20। तो ये हमारे पास कितना, एक मिनट, ये कितना 2 सेंटीमीटर, सॉरी 20 नहीं है बेटा, ये कितना हमारा 2, तो ये 2 कट गया तो कितना आ गया माइनस हजार। मैग्निफिकेशन तो माइनस हजार आया। ये कितना आ जाएगा 20.02 मीटर। जो लेंथ आएगी वो ये आ जाएगी बेटा। और देखते हैं, अभिदर्शक नेत्र के बीच की दूरी तो ये रही बेटा, दूरदर्शी का आवर्धन ये होगा, ग्रह का प्रतिबिंब सीधा और हासी मैग्नीफाइड इरेक्ट बनेगा और डिमिनिश्ड नहीं, गलत बात है। Aperture of eye B piece is smaller than that of objective. तो बेटा स्मॉलर, ये बात सही हुई हमारी कि भाई हम लोग जो बनाते हैं ऑब्जेक्टिव का जो अपर्चर होगा, ये ऑब्जेक्टिव है, ये आई पीस है, इसका ऑब्जेक्टिव ये क्या होगा अपर्चर हमारा, ए जो होगा ए ओ ए इसे ज्यादा होगा, ये अपर्चर हमारा ज्यादा होता। तो यही हमारा सही बात थी। तो हम लोगों ने देखा कि भाई हमारे पास में जो सवाल का आंसर मिला वो मिला ए बी और डी, ए बी और डी हमारा करेक्ट आंसर हुआ।